POCO F1 के लिए 2020 का latest Pi build का update आ चुका है जो के एक port room है oxygen OS का जिसे जो 1 plus 60 के device से port किया गया है और यहाँ पर आपको बाग के काफी चीज़े improved देशनी को मिल जाती है प्रिविएस वाले build के मुकावले तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको complete detail देना आपको कि क्या कुछ आपको नया मिलता है साथ से साथ अगर आप इसे flash करना चाहते हो तो किस तरीके से आपको यहाँ पर flash करना है हेलो एर्विवन, I am MK and you are watching Tech Office और इस वीडियो में बात करने वाले latest updated version Oxygen और इसके बारे में जो की Android Pie के उपर बिजडे जहाँ पर 1 सिस्टनबर 2019 का security patch level है और यहाँ पर आपको जो करनेल जो कि Among Keyors से देहनी को मिल जाता है bill number में आपको 2020 लिखाओ मिलता है और यह director cut के नाम से भी आपको देहनी को मिल सकता है यहाँ पर 3 maintainer है जो इसके जोनों ने इसे maintain किया है ताकि आपको boosted performance देहनी को मिल सके और काफे longer battery backup भी देहनी को मिल सके यहाँ पर op 60 जो कि beta 18 है तो यह आपको status देहनी को मिलता है oxygen वो इसके virgin का वह यहाँ पर आपको यह सारे options जो कि proper तरगे से काम करता है कोई भी इसूद देहनी को नहीं मिलता है utility में आपको वो options सारे मिल जाते हैं जो कि बागे आप पहले से use करते हुए आ रहे हो यहाँ पर आपका apps lock, pallor app यह सारे चीज़ आपको working मिलता है कोई भी इसूद नहीं आता है और यहाँ पर सबसे बड़ा plus point मुझे लगा है face unlock को लेकर क्योंकि यहाँ पर smart lock तो working रहता ही रहता है जो कि IR camera को support करता है और साथे साथ आपको यहाँ पर जो oneplus की और से हमें face unlock देहने को मिलता है यह भी working देहने को मिल जाता है आप देख से तो कि दोनो face unlock को मैंने set कर रखा है और दोनो प्रोपर तरिके से काम करता है और जब यह आप इस लोग करके power button को प्रेस करोगे तो डाक लिए आपको जो unlock screen देहने को मिल जाता है यह मुझे बिल्कुली fast लगा जैसा कि हमारा MIUI का इस्टेवल बिले जो so करता है तो यहाँ पर मुझे face unlock से regarding बहुत जादा improvement देहने को मिला जो कि previous से किसी भी pie edition के रोम में देहने को नहीं मिला था तो यहाँ पर आपको जो by default oxygen wise का face unlock है यह आपको जो सिर्फ से camera का यूज करता है जबकि माँ जो google का smart lock है यह आपको camera plus IR का भी यूज करता है तब dark mood में भी यूज कर पाओगे face unlock अपने smart lock का यूज करते हुए है लेकिन अगर आपको जो IR camera यूज नहीं करना है आप trust नहीं करते हो smart lock जो कि google का lock है तो आप यहाँ पर face unlock यूज कर सकते हो अपने oxygen OS का तो यह dip in करता है आपके उपर बट मैंने फिलाल दोनों को जो set कर रखा है और proper तरिके से काम करता है और fingerprint का भी response काफी ज़्यादा fast मिलता है जैसा कि हमारा MIUI के उपर है तो यहाँ पर face unlock और fingerprint का response मुझे काफी ज़्यादा जो पसंद आया है जो कि अब तक किसी रोम में देहनी को नहीं मिला है वह बैटिक डिटेल तो मैंने जो कई तरिके से यूज किया है तो मुझे proper नहीं मिला है बट कुछ फ्रेंड्स ने यूज किया तो उसकी screen suit मैं आपके साथ share करने वाला हूँ वहीं पर आगे किराते हैं तो यहाँ पर बटन एंक किस्टमाइशन मिलता है जहाँ पर किको gestures वगरा देहनी को मिलते हैं और neighbor gestures वगरा देहनी को मिल जाता है जो कि proper काम करता है डिस्प्ले के अंदर adaptive brightness proper working है यहाँ पर आपको जो notch का behavior देहनी को मिलता है जो कि आप show and hide कर सकते हो no issues यहाँ पर आपका है जो ambient display भी जो proper काम करता है तो यहाँ पर काफी अच्छा लगता है और जब भी कोई notification नहीं पर अपे रहता है वो perfectly जो show करता है आपको कोई भी issues देहनी को नहीं मिलता है notification से regarding तो always on screen के जगह आपको ambient display अच्छे तरीके से perform करता है यहाँ पर आप dark mode pro पर तरीके से use कर सकते हो और यहाँ पर light mode वगरा भी आपको working मिल जाते है अच्छे तरीके स्पीड मीटर भी देखनी को मिलता है by default यहाँ पर speed meter है जो कि ठीक से काम नहीं करता है अच्छे बार को draw करना परता है तब ही नज़र आता है तो यहाँ पर मैंने application का use किया है जो कि मुझे timing की puzzle में जो speed meter को activate करके देता है जिसके मुझे से मैं notch का use करते भी आप speed meter को check कर पाता हूँ क्योंकि oxygen device का speed meter तो हमें side में तेखनी को मिलता है जिसके लिए में बार बार जो आपने qs panel को draw करना परता है तो यह एक plus point हो जाता है अगर आप कोई भी application का use करते हो तो मुझे आपके जो bluetooth card से screen यह सारे चीज़े working मिलता है जियो का video column में ने try किया है और मेरे लिए यह perfect working है तो मुझे इसमें कोई भी issue देहने को नहीं मिला oxygen हो इसका जो by default camera है यह भी proper काम करता है तो आप इसका full benefit ले सकते हो या फिर आप यहाँ पर Gcam यूज़ कर सकते हो लेकिन इसके जो छोटे मुटे extra features है जैसे कि pro mood अगरा हो गया इसमें आपको problem देहने को मिल जाएगा लेकिन नॉर्मल तरह के से आप इसका full benefit ले सकते हो साथ से यहाँ पर Google Lens भी है जो attach किया गए हमारे जो OnePlus के camera के अंदर तो आप इसका भी benefit ले पाऊगे कोई issue नहीं आएगा बट मैं prefer करूँगा कि आप Gcam यूज करो किको Gcam के सारे features आपके लिए working रहेंगे जाए आप slow mo हो या portrait हो या फिर आपका बाके दर option हो तब Gcam यहाँ पर यूज कर सकते हो जो यहाँ पर स्क्रीन ओन टाइमिंग है जहाँ पर गेमिंग वगरा नहीं किया गया है तो normal basic usage पर जाइड सी बात है कि आप गेमिंग करते हो तो आपको लोग battery देहने को मिलेगा वहीं पर जो इसका untu2 का score है वो भी मुझे काफी ज़्यादा अच्छा लगा है जो कि previous के जितने भी oxygen और इसके update आए उनसे तो better नहीं देहने को मिल जाता है जो कि 336589 का है और इसका जो gaming mode है वो भी proper काम करता है और PUBG में आपको काफी अच्छा खासा experience देहने को मिलेगा वीडियो इन फूचर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेलेगा इन पर क्लिक करके नोटिफिक्स को इनवल कर ले ताकि जब मैं वीडियो दूँ आपको जो नोटिफिक्स मिल सके और आपको से वाच करते बेनिफिट लेकिन अगर आप इसे रूट करने वाले ह ता आपका नेट्स्रेप्टी बिल्कुल ही फिल रहेगा ता आपको इसे पास करने के लिए कुछ सिम्पल से एश्टेफ फॉलो करने होगे सबसे पहले आपको डो मोडियो डाउनोड करना है जो कि बीजी बॉक्स और मैजिक्स हाइड प्रॉफ कॉन्फिक्स है तो इससे ड यहा और प्रोक्स इससे टायप करने को आपको फिरसे एंटर पर क्लिक कर तयना है शहाँ साँ यहां परना प्रॉब्छे शियह एक और फिरसे ओप करने हैं और enter click कर देना है अब यहां पर कई साथ डिवाइस के name आ गए है तो अभी फिलाल हम PocoEvent के अंदर OnePlus का रोम यूज कर रहे हैं इसलिए हम यहां पर OnePlus के डिवाइस को select करेंगे तो यहां पर यहां पर आपको है जब डिवाइस में नमबर 9 पर OnePlus 6 जो कि 9 और 10 के साथ आता है तो जो नमबर 9 है उसे हम टाइप करेंगे जो कि OnePlus 6T का है और enter क्लिक कर देंगे अब यहां पर Android वर्जन आपको select करना है क्या आप Android 10 है यहां फिर Android 9 है तो अभी जो मैं पोर्ट रोम यूज कर रहा हूं यह Android 9 का है तो 9 है नमबर 1 पर नमबर 1 आपको टाइप करना है और फिर से enter कर देना है अब yes और no है तो y type करेंगे yes करेंगे अगे इन जो working होगा और फिर से आपको यहां पर yes और no option आएगा तो यहां पर y type करके yes कर देना है अब आपका device यहां पर restart होगा और उसके बादे अगर आप चेक करोगे दुआर आपको net safety बिलगोली pass देखने को मिलेगा तो यह simple सा steps आप follow up करके अपने net safety को भी pass कर सकते हो और banking के अपने जो problem आ रहा है उसे भी आप है जो solve कर सकते हो और android 9 का है तो यहां पे neighbor pills आपको देखने को नहीं मिलता है बट आप third party app का यूज करते हो यह tip in करते हैं आपके उप phone को switch up करके T2RP को open करना है T2RP को open करने के बाद आपको सब कुछ internal का backup ले लेना है क्योंकि अगर आपने android 10 का कोई भी रूम यूज किया है तो आपको अपने internal को format करना पड़ेगा ताकि रूम अच्छे तरह से flash हो पाए और आपको better experience और result देहने को मिले अदर्वाज अगर आप normal wipe करते हो तो आपको कुछ problem देहने को मिल सकता है रूम में तो सबसे पहले आपको wipe पर आना है format पर जाना है और यहां पर yes type करना है लेकिन format करने से पहले आपको data को remove कर लेना है और वो tips में आपको यह देना चाहूँगा कि आप अगर इस रोम को use करने वाले हो तो charging पर मच डालना अधर आपको slow charging का issue देहने को मिलेगा अब यहां पर मैंने file को in कर दिया अपने internet storage में अब सबसे पहले आपको जोत पड़ेगा इसका framework और vendor का जो कि मैं 9.6.27 यूज करना हूँ जो कि 5 edition है क्योंकि जो रोम है oxygen इसका यह 5 build है तो आपको 5 वाला है जो framework दिखाई देने वाला है तो इसे select करके आपको flash कर देना है after complete flash आपको यहाँ पर wipe catch कर देना है और report पर type करके only on 5 minute का wait करना है काफी के लिए boot कर जाता है उसकर आप setup करके full use कर सकती हो क्योंकि रोम मुझे काफी ज़्या perfect लगा है बस थोए वो details की कमी है वह है बैट वेट व लगा क्योंकि मुझे सब कुछ perfect लगा है बस मुझे बैट वेट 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 अच्छा नहीं लगा personal use पे लेकिन users का opinion काफी ज़्यादा बेटर है तो आप ज़रूर सेर करना अपना opinion comment session में और वीडियो पसंद आयो तेक thumbs up जरूर दे और चैनल को subscribe करना बेलकू लिना बोले ताकि इसी तरह के interesting वीडियो आपको मिल सकें remember one thing channel change नहीं करना है आपको अधर आपको जो other issue देहनी को में लेगा अगर आप android 10 से है जो इस pie edition पे switch कर देओ तो फॉर्मेट करना जरूर यह अधर आपको performance में problem आ सकता है तो guys मिलते नेक्स वीडियो में तब तक लिए झा coloured एख तो寡ना झाल झाल आपको कर दो